बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। Welcome करती हूँ आपका अपने चैनल पर। और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही मज़ेदार और यूनिक से tandoori Steam Roast की रेसिपी। बहुत मज़े का बनता है, रेसिपी भी बहुत आसान है। आप अपनी दावतों में भी बना सकते हैं और अपने घर पे भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। मुकम्मल स्टेप बाय स्टेप रेसिपी है, कोई भी पार्ट मिस नहीं कीजिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैरिनेशन रेडी करेंगे। तो एक बोल में मैं इस तरह के दो बड़े चम्मच दही के ले रही हूँ। ये तकरीबन फोर टेबल स्पून के बराबर होगा। इसमें एक चम्मच लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और एक चम्मच ही अदरक का पेस्ट भी डाल देंगे। और आज का Steam Roast मैं बना रही हूँ शान के tandoori मसाला से। इस मसाले से ये रोस्ट बहुत ही मज़े का बनता है और ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं घर पे ये यूज़ करती हूँ, इसीलिए आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। तकरीबन डेढ़ किलो चिकन के लिए ये पूरा पैकेट काफ़ी होगा। साथ में मैं वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ, वन टीस्पून धनिया पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर हाफ़ टी स्पून डालेंगे और नमक भी हाफ़ टी स्पून डाल देंगे। और इसमें टू टेबल स्पून लेमन जूस भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे मैंने जो दही यूज़ किया है वो थिक वाला दही यूज़ किया है, क्योंकि ये मैरिनेशन बहुत ज़्यादा रनी नहीं होनी चाहिए। अगर ये बहुत ज़्यादा रनी होगी तो ये चिकन पे अच्छी तरह से लगेगी नहीं। अगर आपके पास पतला दही है तो उसको थोड़ी देर के लिए छलनी में रख दें, जब एक्स्ट्रा पानी निकल जाए तो उसको यूज़ कर लें। मैरिनेशन रेडी है और यहाँ पे मैंने तकरीबन डेढ़ किलो चिकन लिया है और इस एक चिकन को आठ पीसीस में कट करवा लिया था। चिकन के पीसीस पे अच्छी तरह से डीप कट्स लगा देने हैं, ये स्टेप बहुत ज़रूरी है, वरना मसाले का फ्लेवर अंदर तक नहीं जाएगा। ये देखिए, मैंने चिकन के सारे पीसीस पे अच्छी तरह से डीप कट्स लगा दिए थे। पहले आपने चिकन को धो के अच्छी तरह से ड्रेन कर लेना है और उसके बाद इसमें कट्स लगाने हैं। इस तरह चिकन अंदर से बिल्कुल भी फीका नहीं बनेगा, बल्कि बहुत ही फ्लेवरफुल बनेगा। अब जो मैरिनेट हमने पहले बना के रखा था वो थोड़ा थोड़ा लेंगे और चिकन पीसीस पे अप्लाई करना स्टार्ट कर देंगे। मैरिनेशन को सबसे पहले चिकन पीसीस के जो कट्स लगाए थे उसके अंदर लगाएंगे और फिर बाकी के चिकन पीस को भी इसी तरह कवर कर देंगे। ख़ासतौर पे चिकन का ये जो चेस्ट पीस होता है, इसके अगर अंदर तक मैरिनेशन नहीं जाएगी तो ये अंदर से फीका रह जाएगा, इसलिए इस पर बहुत अच्छी तरह से अंदर तक मसाला लगा देंगे और सेम इसी तरह से बाकी के सारे चिकन पीसीस को भी मसाला लगा देंगे। अब मैंने सारे चिकन को अच्छी तरह से मसाले से कोट कर दिया है। अब इस स्टेज पे आपने जल्दी बिल्कुल नहीं करनी। अगर आप फ़ौरन चिकन को बनाएंगे तो उसमें वैसा फ्लेवर नहीं आएगा जैसा इसको कुछ घंटों के लिए मैरिनेट करने के बाद फ्लेवर आएगा। बोल को कवर कर दें और इसको कम से कम दस से बारह घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। आप चौबीस घंटे तक भी इसको फ्रिज में रख सकते हैं। उसके बाद इसको बनाएंगे तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। मैंने चिकन को ओवरनाइट मैरिनेट किया था और अब नेक्स्ट डे है। तो अब मैंने एक फ्राइंग पैन लिया है और उसमें three to four tablespoons oil के ऐड कर दिए हैं।
Chicken के टोटल आठ पीसेस थे, चार मैं अभी बनाऊंगी और बाकी के चार को आपने किस तरह फ्रीज़ करना है वो मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगी। ऑयल हल्का सा गर्म हो जाए तो उसमें चिकन पीसेस रख देंगे। इस स्टेज पे हमने चिकन को गलाना नहीं है, सिर्फ उसके ऊपर कलर लेकर आना है। इसलिए मैंने यहाँ पे फ्लेम रखा है मीडियम और चिकन के पीसेस को रख के इनको हिलाएंगे नहीं, बल्कि इनको दो से तीन मिनट के लिए एक साइड से फ्राई होने देंगे और फिर इनकी साइड चेंज करके दो से तीन मिनट इनको दूसरी साइड से भी फ्राई कर लेंगे। बस इतना ही फ्राई करना है कि इन पे बहुत प्यारा सा कलर आ जाए और फ्लेम लो नहीं करना, वरना ये अपना पानी छोड़ देंगे। फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है, इससे इसके सारे जूसीज अंदर ही सील हो जाएंगे और चिकन ड्राई बिल्कुल भी नहीं बनेगा, बल्कि जूसी बनेगा। तो चिकन को मैंने दोनों साइड से फ्राई कर लिया है। अब मैं इनको फ्राइंग पैन से निकाल लूँगी। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी मज़े मज़े की वीडियोस देखने को मिलती रहें। अब मैंने एक स्टील का पॉट लिया है और उसमें मैंने पानी डाल दिया है। इसमें मैं एक स्टैंड रखूँगी और पानी हमें बस इतना ही डालना है कि वो स्टैंड को टच ना करे, बल्कि स्टैंड से थोड़ा सा नीचे हो। इसको कवर करके छोड़ देंगे यहाँ तक कि पानी में बॉयल आने लग जाए। जब पानी में बॉयल आने लगेगा तो एक बड़ा सा फॉइल का पीस ले लेंगे और इस पे चिकन के पीसेस को सेट कर देंगे। अगर आप डायरेक्ट फॉइल यूज़ नहीं करना चाहते तो इस पर एक बड़ा सा बटर पेपर का पीस रख दें और उसके ऊपर ये चिकन रख दें ताकि फॉइल डायरेक्ट चिकन के साथ टच ना हो। चिकन के पीसेस को फॉइल पे रखने के बाद इसकी साइडों को हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। इस तरह हमें चिकन को उठाना और पॉट में रखना और निकालना बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा, क्योंकि जब चिकन गल जाता है तो वो निकालते हुए टूट भी सकता है। ये देखिए पानी अच्छे से बॉईल हो रहा है, लेकिन ये स्टैंड से नीचे ही है। अब मैं फॉइल को चिकन के समेत पॉट में रख दूंगी। फॉइल को सेट करने से पहले आप इसके नीचे वाली साइड पे चार से पाँच जगह पे इस तरह छुरी के साथ कट्स लगा लें। इसका ये फ़ायदा होगा कि चिकन ने अगर पानी छोड़ा या स्टीम का पानी इस पे आया तो वो फॉइल के ऊपर खड़ा नहीं होगा, बल्कि नीचे पॉट में चला जाएगा। अब जो बाकी की मैरिनेशन बची हुई थी वो भी मैं चिकन के ऊपर ही डाल दूंगी, ये भी साथ ही कुक हो जाएगी। तो इसको वेस्ट करने की बजाय चिकन के ऊपर ही डाल दें। फॉइल को भी साइड से फोल्ड कर दें। चिकन को बिल्कुल बंद नहीं करना, बस लूजली जो साइड्स पे फॉइल है उसको अंदर की तरफ फोल्ड कर दें। पतीले से बहुत ज़्यादा गर्म स्टीम निकल रही थी, इसलिए मैं यहाँ पे चिमटे का यूज़ कर रही हूँ। बस फॉइल को मैंने अच्छे से फोल्ड कर दिया है। अब इसको कवर कर देंगे और इसको आधे घंटे के लिए स्टीम कर देंगे। फ्लेम मैंने बिल्कुल लो रखा है क्योंकि पानी बॉईल हो रहा है तो लो फ्लेम पे भी स्टीम बनती रहेगी। अब बाकी के चिकन को फ्रीज़ करने के लिए मैंने एक बड़ी सी प्लेट ली है, आप कोई ट्रे भी ले सकते हैं। उस पर एक प्लास्टिक का पीस रख दें, ये प्लास्टिक थिक होनी चाहिए। इसके ऊपर मैं बाकी के चारों चिकन पीसेस को रख दूंगी और चिकन पीसेस आपने इस तरह रखने हैं कि वो आपस में टच नहीं होने चाहिए, बल्कि उनको थोड़े थोड़े फासले पे ही रखना है।
नीचे प्लास्टिक बिछाने का ये फ़ायदा होगा कि ये चिकन पीसेस प्लेट के साथ चिपकेंगे नहीं। इनको ओवरनाइट फ्रीज़ कर लें, जब ये बिल्कुल जम जाए तो इनको किसी शॉपर या ज़िपलॉक बैग में निकाल लें। इस तरह ये आपस में भी नहीं चिपकेंगे और अगर आपको एक पीस भी बाद में चाहिए होगा तो आप इजीली शॉपर से निकाल सकेंगे। चिकन को पकते हुए तकरीबन आधा घंटा हो गया है, अब मैं इसको नाइफ़ से चेक कर लूँगी। और मैंने इसको नाइफ़ से अच्छे से चेक किया तो मुझे ये थोड़ा सा कच्चा लग रहा था, इसलिए मैं इसको दस मिनट के लिए और स्टीम कर दूँगी। ये कितनी देर में गलते हैं ये डिपेंड करता है कि इनका साइज़ कितना है। तो आप भी थर्टी मिनट्स के बाद चेक कर लें, अगर गल जाएँ तो निकाल लें, वरना थोड़ी देर के लिए इनको और स्टीम कर लें। तो यहाँ पे चिकन को स्टीम होते हुए तकरीबन फोर्टी टू फोर्टी फाइव मिनट्स हो गए हैं और अब ये बहुत ही अच्छे से गल चुका है। कुछ चिकन के पीसेस जल्दी गल जाते हैं और कुछ थोड़ा ज़्यादा टाइम लेते हैं, तो इसलिए आपने सारे पीसेस को चेक कर लेना है। तो सारा चिकन बहुत अच्छे से गल चुका है, अब इसको पॉट से बाहर निकाल लेंगे और ये देखें फॉइल की मदद से इसको बाहर निकालना बहुत ज़्यादा इजी हो गया है। बस फॉइल भी थोड़ा गर्म होता है तो आप इसको किसी कपड़े की मदद से ही पकड़िएगा। चिकन को मैंने एक प्लेट पे निकाल लिया है, इसको तीन से चार मिनट के लिए रेस्ट देंगे ताकि ये थोड़ा सेटल हो जाए और फिर इसको सर्विंग प्लेटर में निकाल लेंगे। आप इस चिकन को तड़का राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं, हमारे घर में ज़्यादा नान के साथ पसंद किया जाता है। बग़ैर ओवन बग़ैर तंदूर के होममेड tandoori नान बनाने की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, आप वो ज़रूर चेक कीजिएगा, बहुत ही मज़े के और सॉफ्ट नान बनते हैं और इस चिकन के साथ तो वो नान बहुत ही अच्छे लगते हैं। साथ में अपना कोई भी फेवरेट सैलड बना लें, ग्रीन रायता बना लें और इंजॉय करें। बहुत ही मज़े का फ्लेवरफुल और जूसी चिकन बना है और ये देखें बिल्कुल अंदर तक बहुत अच्छे से गला हुआ है। इसको मैरिनेशन का अच्छा खासा टाइम दिया था, इसलिए मसाले का फ्लेवर बिल्कुल इसके अंदर तक गया हुआ है और जो हमने इसको फ्राई किया था उसकी वजह से ये ड्राई भी नहीं बना बल्कि बहुत ही जूसी बना है। आई होप कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर वालों के लिए, अपने गेस्ट के लिए और मुझे कमेंट में फ़ीडबैक भी दीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी है तो थम्स अप दें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर लें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अल्लाह ताला हम सब के दस्तरखान सजाए रखे, आमीन। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो, किसी नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।